तो दोस्तों, आप सभी का वापस से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम S23 के कैमरे को टेस्ट करने जा रहे हैं और ये जानने जा रहे हैं कि क्या ये फ़ोन 2024 में भी व्लॉगिंग के लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। तो दोस्तों, इसके कैमरे के बारे में डिटेल में जानकारी जानने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। S23 में आपको बैक साइड में तीन कैमरा लेंस देखने को मिल जाएंगे, जिसमें इसका प्राइमरी लेंस 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा है, जिसका अपर्चर 1.8 है और इसके बाकी दो लेंस 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है। अब चलिए इस फ़ोन के कैमरे को ओपन कर लेते हैं। कैमरा ओपन करते ही आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस शो हो जाएंगे, जैसे video mode, portrait, photo, night mode और मोर का ऑप्शन भी आपको शो हो जाएगा। मोर ऑप्शन पे क्लिक करने पर आपको काफ़ी सारे मोड्स देखने को मिल जाएंगे, जिनमें से काफ़ी ज़्यादा यूनिक मोड है डायरेक्टर्स व्यू। इस मोड को ओपन करने पर आप फ्रंट और बैक दोनों कैमरा को एक साथ यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे।
डायरेक्टर व्यू का जो ऑप्शन दिया है वो भी काफ़ी हेल्पफुल है। आप देख सकते हैं कि इसमें साइमल्टेनियसली यानी कि एक साथ हम दोनों कैमरे को एक्सेस कर पा रहे हैं, फ्रंट और बैक।
साथ ही आपको इसमें सुपर स्लो मोशन का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जिसके सैंपल वीडियो को आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसका सुपर स्लो मोशन मोड काफ़ी अच्छा है, जो आपको एक मूवी वाला फील देगा। इसके फ्रंट कैमरा से आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वहीं अगर इसके बैक कैमरे की बात की जाए तो वो एट के तक की रिकॉर्डिंग को सपोर्ट करता है। इसमें आपको O I S optical image stabilization भी प्रोवाइड किया जाता है, जो वीडियो शूट के दौरान काफ़ी हेल्पफुल रहता है।
चेक कर रहा था, देखिए मैं काफ़ी फास्ट मूव कर रहा हूँ, तो शायद आपको पता लग पा रहा हो, पता नहीं। इसमें काफ़ी फास्ट अगर मूव भी करता हूँ तो भी ये देखिए इसको शेक भी कर रहा हूँ तो काफ़ी स्टेबल रहता है ये, नो डाउट।
इसका पोर्ट्रेट वीडियो मोड भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है।
कोई ब्लर कर देता है, देखिए पीछे बैकग्राउंड को ये ब्लर कर देता है और आराम से वीडियो को एक सिनेमैटिक व्यू की तरह।
पोर्ट्रेट मोड सब्जेक्ट में फोकस करता है और वीडियो में बैकग्राउंड को अच्छे से ब्लर कर देता है। इस मोड का इस्तेमाल आप वीडियो को एक सिनेमैटिक टच देने के लिए कर सकते हैं। इस फोन की मदद से आप काफ़ी हद तक एक प्रोफेशनल लेवल की वीडियोग्राफी भी कर पाएंगे।
तो दोस्तों इसमें आपको प्रो वीडियो का भी ऑप्शन मिल जाता है।
मोर पर क्लिक करने पर आपको प्रो वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन की मदद से आप प्रोफेशनल लेवल की वीडियोग्राफी कर सकते हैं, जिसमें आप वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान अपने हिसाब से focus, shutter speed, white balance और भी कई प्रोफेशनल लेवल की चीज़ों को सेट कर पाएंगे। ये प्रो मोड के वीडियो का एक सैंपल है।
तो इस पर आप मैनुअली फोकस कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि काफ़ी मूवी जैसा व्यू दे रहा है ये चीज़ में।
अब हम बात कर लेते हैं इसके फ़न वाले फीचर की।
काफ़ी कमाल का फीचर है जो बच्चों को भी काफ़ी पसंद आता है, ए आर वाला फीचर है।
इसका ए आर फीचर यूज़ करने में आपको काफ़ी फन लविंग और इनोवेटिव लगेगा।
इस फीचर की मदद से आप अपने फेस में अलग अलग इमोजीज क्रिएट कर पाएंगे। तो दोस्तों अब हम आ जाते हैं अपने कंक्लूजन वाले पार्ट पे कि क्या ये फ़ोन व्लॉगिंग के लिए एक बेटर ऑप्शन है। तो मैं आपको अपना पर्सनल व्यू बताना चाहूँगा कि इस फ़ोन को मैं सिक्स मंथ से यूज़ कर रहा हूँ और इसी से मैं अपनी vlogs को शूट करता हूँ। तो पर्सनली मुझे फ़ोन व्लॉगिंग के लिए काफ़ी सुपर्ब लगा। compact साइज़ होने की वजह से ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हैंडी रहता है और इसका Snapdragon 8 Gen 2 processor editing के पर्पज़ से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी और आप और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।